थ्री का पठित गद्यांश पढ़ेंगे। एक दिन एंड्रोक्लीज वन में घूम रहा था कि उसने पहाड़ी के अचल में एक गुफा देखी। उसे वह गुफा पसंद आ गई। उसने सोचा कि क्यों ना मैं इसे ही अपना घर बना लूँ। वह गुफा छुपने के लिए भी अच्छी थी। सर्दी, गर्मी, वर्षा और आंधी से भी सुरक्षा हो सकती थी। इसलिए एंड्रोक्लीज ने थोड़ी सूखी घास इकट्ठी की और नीचे बिछाकर सोने के लिए बिस्तर बना लिया। अब हम प्रश्नों के उत्तर देंगे गद्यांश में से पढ़कर। फ़र्स्ट क्वेश्चन है, एंड्रोक्लीज ने पहाड़ी के अचल में क्या देखा? गुफा। उसने क्या देखी? गुफा। गुफा देखी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एंड्रोक्लीज ने सोने के लिए बिस्तर किससे बनाया? एंड्रोक्लीज ने थोड़ी सूखी घास इकट्ठी की और बिछाकर बिस्तर बनाया, यानी किससे बनाया? सूखी घास से। सूखी घास से। गद्यांश में से रिक्त स्थान की पूर्ति करो। गुफा में सर्दी, गर्मी, वर्षा और आंधी से भी हो सकती थी। यहाँ कहाँ लिखा है हमारा गद्यांश में? सर्दी, गर्मी, वर्षा और आंधी से भी क्या हो सकती थी? सुरक्षा। सुरक्षा। गद्यांश में से दो क्रियाएँ छांटिए। अब क्रियाएँ हमारी है, घूम रहा था। फ़र्स्ट क्रिया है हमारी, घूम रहा था यानी घूमना। नेक्स्ट क्रिया है, वह गुफा में छिपने के लिए, छिपने के लिए भी अच्छी थी। यानी दूसरी क्रिया क्या हो गई हो गई हमारी छिपना। यानी फ़र्स्ट क्रिया हो गई घूमना और सेकंड छिपना। गद्यांश में से दिए गए सूखी तथा नीचे शब्द के विलोम लिखिए। सूखी का विलोम होगा गीली और नीचे का विलोम होगा ऊपर। अब इसको आप पढ़िए और अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए। Thank you.